हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज हमने संख्याओं का एक क्वेश्चन लिया है। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या है, 516 का पाँच बटे बारह तथा चार सौ पंचानवे का चार बटे नौ में कितना अंतर है। ये जो ब्रैकेट लिए हमने इनमें संख्या है और इनका अंतर पूछा है हमसे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले तो हम एक पहले कोष्टक को सोल्व कर देंगे और फिर दूसरे कोष्टक को सोल्व कर देंगे और उनको घटा देंगे। तो चलिए सोल्व करते हैं। तो पहला कोष्टक क्या है, 516 का पाँच बटे बारह। तो बिना कोष्टक के लिखते हैं 516 का का मतलब गुणा और पाँच बटे बारह, ठीक, ये लिख दिया एक कोष्टक तथा और अपने को अंतर पूछा है तो माइनस कर देंगे और ये कोष्टक लिख देंगे चार सौ पंचानवे का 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 मतलब गुणा चार बटे नौ। चलिए ठीक, अब ये पहला कोष्टक जो है वो संख्याएं सोल्व करते हैं पहले कोष्टक की। तो इसे काट देंगे 516 को 12 से, 12 से कट जाएगा ये, तो बारह एकम बारह और 12 में इक्यावन में भाग जाएगा, बारह चौक अड़तालीस, चार बार जाएगा, फिर तीन बचेगा, ठीक है, फिर ये तीन इस छः में जुड़ जाएगा, छत्तीस बन जाएगा, तो बारह तिया छत्तीस, तो ये फोर्टी थ्री हो जाएगा। फोर्टी थ्री का पाँच में गुणा कर देंगे तो पाँच तिया पंद्रह, हासिल का एक, पाँच चौक बीस और एक इक्कीस, तो दो सौ पंद्रह माइनस है। अब इसको सोल्व करते हैं तो ये भी नौ से कट जाएगा दोस्तों, तो नौ एकम नौ और नौ पाँच पैंतालीस, पांच बार में कटेगा, फिर चार बचेगा, फिर ये चार और पाँच पैंतालीस हो जाएगा, फिर नौ पाँच पैंतालीस, तो पचपन बार में कट गया, ठीक है। इस पचपन का इस चार में गुणा कर देंगे तो पचों का बीस की शून्य, हासिल आया दो, पचों का बीस और दो बाईस, तो दो सौ बाईस। देखिए दोस्तों पहले कोष्टक को सोल्व करने पे 215 प्राप्त हुआ, दूसरे कोष्टक को सोल्व करने पे 220 प्राप्त हुआ। तो इसे हम घटा देंगे, तो घटाने पर 215 में से 220 जाएगा तो माइनस के पांच बचेंगे, क्योंकि माइनस का है तो माइनस के पांच बचेगा। तो यही हमारा आंसर होगा। I hope दोस्तों आपको वीडियो समझ में आई होगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल पर ऐसे ही बेसिक मैथ्स से रिलेटेड आपको वीडियो मिलते रहेंगे। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।